namaskar doston swagat hai aapka hamare YouTube channel Pooja Fashion Boutique में। दोस्तों आज हम आपको एक ट्रिक बताने वाले हैं। इस तरह से आप कोई भी गले में भी डिजाइन बना सकते हैं या मोचे में भी डिजाइन बना सकते हैं या फिर बाजू की मोहरी पर बना सकते हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखना। ये हमने पांच इकट्ठे करके धागे इस तरह से मशीन में डाले हुए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन बाबिन में हमने डाला हुआ है और दो धागे हमारे रील हैं, ठीक है। तो इसी तरह से आपको धागे पांच इकट्ठा करके मशीन पे डाल लेना है। एक देख सकते हैं ये बाबिन है, दूसरी ये बाबिन है और तीसरी ये, ठीक है। चौथा ये रील हो गई और ये पांचवी रील। तो इस तरह से दो रील और तीन बाबिन में हमने इस तरह से धागा पांच इकट्ठे करके, ये आप देख सकते हैं इकट्ठे धागे हमारे आ रहे हैं यहाँ पर। और मशीन में जिस तरह से धागा डालते हैं तो उसी तरह से हमने पांचों इकट्ठा धागा ये देख सकते हैं डाल लेना है, ठीक है। ये कुंडी में भी हमने इस तरह से डाला हुआ है और इस तरह से हम नीचे सुई में भी डाल लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस तरह से धागा डालते हैं उसी तरह से आपको डाल लेना है। यहाँ पर सुई में इकट्ठे पांचों धागे डाल लेना है। ये नीचे हमारा जो बाबिन का है तो ये देख सकते हैं नीचे उधर हटा हुआ है। यहाँ पर आपको क्लियर दिख जाएगा। ये देख सकते हैं एक धागा, दो, तीन, चार और ये पांच। तो इस तरह से हमें पांच धागे इकट्ठा करके डाल लेने। दोस्तों वीडियो अगर आपको ये पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो वीडियो शुरू करते हैं।
ये डिज़ाइन आप गले में भी बना सकते हैं, बाजू में भी बना सकते हैं और सलवार के पोंचे के मोहरी में भी बना सकते हैं।
तो लब पे लगानी है सिलाई, या आप इधर भी लगा सकते हैं। तो हम लब पर ही लगा रहे हैं। पहले सिलाई आपको फुल कर लेना पांच नंबर पे, यानी जितनी लंबी होती है सिलाई आपकी तो पूरी लंबी कर लेना। तो हमने सिलाई इसकी फुल लंबी कर लिया है। अब आपको क्या करना है, सीधे सिलाई पहले लगाना है इस पे। इस तरह से आप देख सकते हैं ये सिलाई हमें किनारे की तरफ पहले कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से फिनिशिंग से हमारी सिलाई यहाँ पर लग जाती है। अब एक सिलाई हमें इस साइड में लगा लेना है। तो ये आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग से सिलाई लगती है। इस तरह से एंकर धागे का, जैसे एंकर की सिलाई हम लगाते हैं ना, उसी तरह से लग जाता है। अब आप चाहें तो इसमें कुछ भी डिजाइन बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले इस तरह से सिलाई लगाएंगे और इस तरह से लगाएंगे।
तो इस तरह से देख सकते हैं, एक तरफ हमने सिलाई लगा लिया है। अब हमें दूसरी साइड किस तरह से लगाना है, तो यहाँ पर हम इसको बना देंगे बर्फी की तरह, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप देख सकते हैं पौंचे में भी डिजाइन बना सकते हैं, आप बाजू की मोरी में भी इस तरह से डिजाइन बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगेगा डिजाइन बाजू की मोरी पर भी, ये आप देख सकते हैं। और पौंचे में भी बनाएंगे तो पौंचे में भी अच्छा लगेगा। तो ये ट्रिक आपको कैसी लगी बिना एंकर के, और इस तरह से एंकर की तरह जो आपको सिलाई लगानी है तो आप इसी तरह से बना करके लगा सकते हैं। तो वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब हम नई वीडियो अपलोड करें तो नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।